Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, tunisha sharma केस में एक और बड़ा खुलासा हुआ है। इस बार यह खुलासा tunisha sharma के प्यारे चाचा पवन शर्मा ने किया है और लगाए हैं उन्होंने Sheezan और उनके पूरे परिवार पर बड़े ही संगीन आरोप। खबरों की माने तो Sheezan Khan और उनके परिवार वालों के ऊपर पवन शर्मा ने ये आरोप लगाया है कि उन्होंने उनकी बेटी को Hijaab पहनने पर मजबूर किया था। जी हाँ दोस्तों, वेल इस पूरी खबर के पीछे की क्या है सच्चाई? क्या सच में tunisha sharma को धर्म बदलने के लिए मजबूर किया गया था, Hijaab पहनने के लिए सच में मजबूर किया गया था, या फिर असलियत कुछ और है? वेल इस खबर के पीछे की पूरी सच्चाई को बताएंगे हम आपको पूरे विस्तार से, लेकिन उससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। वेल दोस्तों, हर दिन tunisha sharma के केस में नए-नए खुलासे होते हुए देखे गए हैं। हर दिन ही कोई ना कोई बड़ी अपडेट निकल कर सामने आती है। जहां लगातार Sheezan Mohammad Khan police हिरासत में अपने स्टेटमेंट्स को बदल रहे हैं, तो वहीं अब Tunisha के चाचा ने आगे आकर मीडिया से बड़ी बात कही है। दोस्तों, उनके चाचा का साफ तौर से ये कहना था कि उन्होंने उनकी बेटी को, यानी कि Sheezan के परिवार वालों ने Tunisha को Hijaab पहनने पर मजबूर किया था और धर्म बदलने पर भी। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि जब से वो Sheezan Mohammad Khan से मिली थी, Tunisha Hijaab पहनने भी लगी थी, यानी कि उन्होंने Sheezan और उनके परिवार वालों की इस ख्वाहिश को एक्सेप्ट भी किया था, जो कहीं ना कहीं Tunisha के परिवार वालों के लिए गलत था। लेकिन दोस्तों, Tunisha Sheezan से इतना प्यार करती थी, इतनी मोहब्बत करती थी कि उसने इस शर्त को भी मंजूर कर लिया था और वो Hijaab पहनकर कई बार तस्वीरें अपलोड भी कर चुकी हैं। लेकिन दोस्तों, बावजूद इसके पूरे तरीके से खुद को जहां एक तरफ Tunisha Sheezan के अकॉर्डिंग, Sheezan के परिवार वालों की इच्छा के अनुसार ढाल चुकी थी, तो वहीं ऐन मौके पर उससे शादी करने से मना करना या Tunisha के लिए जो झटका वो बर्दाश्त नहीं कर पाई और 24 दिसंबर को आपको बता दें कि उसने अपनी जान दे दी। वेल दोस्तों, लगातार 15 दिनों से इन दोनों के बीच में बहुत बड़ी लड़ाई हो रही थी, लगातार लड़ाई, और आखिरी में उनके परिवार वालों से कुछ बात भी हुई और व्हाट्सएप पे चैटिंग भी हुई, जिसे तुरंत ही तुरंत ही यहाँ पे बताएं आपको Sheezan ने डिलीट कर दिया। जी हाँ दोस्तों, Sheezan ने उस दिन की चैट्स को तुरंत डिलीट किया जैसे ही वो हॉस्पिटल लेकर भागे थे यहाँ पे tunisha sharma को। यही वजह है कि पुलिस काफ़ी ज़्यादा इस मामले में हर एंगल से तहकीकात करने की कोशिश कर रही है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि एकदम से तुरंत ही Sheezan ने अपनी चैट डिलीट कर दी Tunisha के साथ। दोस्तों, इस खबर के पीछे की पूरी की पूरी सच्चाई आपके सामने है। क्या कहेंगे आप, हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।